हेलो फेंट कैसे हैं आप दोस्तों आज मैं आपको बताने वालों गूगल मैसेश हैप के नए अपडेट या वह सकते हैं नए फीचर के बारे में जो कि आने वाले वाले टाइम पे सब को रॉल आउट हो जाने वाले टाइम पे लिए आ चुका हो जैसे आपको बताऊगा जो कि अभी रिसेंटली बीटर यूजर के लिए और बहुत सारे फीचर में पहले बता भी चुका हूं जिसके लिए वीडियो में यह बनने लिंक देदूँआ जाकर आप देख सकते हैं आज मैं जो बी रिसेंटी चेंजिस हों उसके बारे में बताने वालों आगे माणने स तबसेले जाना है आपको अपने मॉबाइल के प्ले स्टोर में प्ले स्टोर में जाने क्या तो आपको अपने Google Messages एप को अपडेट कर लेना है अगर आपके पास बीटा वर्जन नहीं है तो हो सकता है अभी आपको यह फीचर ना मिले है अगर बीटा यहां पर चैट करेंगे तो वो end to end encrypted रहेंगी और वापको और आपको मैसेस करके बता भी रहोगा आप सकता है और यह फीचर काफ़ी अच्छा है और साथ में इसमें एक feature और दीदे गया था कि आप यहाँ पर chatting कर सकते थे किसी को भी है click करके कुछ आपको यहाँ पर अगर emojis बेजना है यह reaction बेजना है तो आप यहाँ पर reaction भी बेज सकते थे यह आने वाले time पर सब को roll out हो जाएगा यह chat की तरह यहाँ फीचर काम करेगा और अगर आप चाहें तो इसमें किसी को कुछ भीजना है photos, videos भी हाँ पर आप send out कर सकते थे तो यह feature को आपको enable करना होगा enable करने के लिए आपको जाना होगा यहाँ पर यहाँ जाना होगा message setting पर message setting में सब सूपर मिलता है chat feature वाला, आपको इसको enable करना होगा by default यह off रहता है जब आप इसको enable करेंगे तो ही यह work करेगा तो आपको इसको यहाँ पर enable कर लेना है तो सबसे पहला जो feature है यहाँ पर यही दिया गया, अब इसमें एक नए और changes दे दिया गया, अगर आप यहाँ पर click करके कोई group बनाते हैं, तो group बनाने में क्या होता था पहले आप यहाँ पर 21 जने को यह आप हो सकते हैं 20 लोगों को ही group में add कर सकते हैं 20 आप दूसरों लोगों कर सकते थे अब आपको यहाँ पर profile का section मिल रहा है, यह आपके बाद शायद हो सकता है, नहीं मिल रहा है, और हो भी सकता है, मिल भी रहा है क्योंकि अभी recently beta user को roll out किया गया है, यहाँ पर क्या होने वाला है जैसे कि मैंने कोई यहाँ पर mail id select कर ली, और अगर आप मैं यहाँ पर click करके देखूँगा तो आप देखेंगे उसी mail id selected यहाँ पर मिल जाएगा, और मेरे जो भी date message है वो उस ID पर signalization हो जाएगा, जब भी मैं कोई जोशी device सो login करूँगा, तो मैं सब access कर सकता हूँ इसका फायदा ही है, और यहाँ पर आप देखेंगे, तो यहाँ पर आप जाके देख भी सकते हैं और अगर आप नहीं चाहते हैं कि याद मुझे ऐसा नहीं करना है, तो आप यहाँ से click करिए और use without an account कर दीजे, तो कोई भी account यहाँ पर use नहीं होगा, तो यह भी बहुत शान्दा चीज़ यहाँ पर दी गई है और इसके बाद यहाँ पर जो next feature बताने वालों, अगर आप इसमें से, जैसे कि मैंने बताया, आप chatting करते हैं और किसी कोई emojis भेजना चाहते हैं, reaction भेजना चाहते हैं, उनके message पर तो आप अब यह iPhone के user के साथ भी कर सकते हैं, मतलब कि iMessage से अगर कोई message करेगा, उसमें भ जाना है वाप पर message setting पर, message setting में जाने काद आपको जाना है, यहाँ पर फाले feature पर, advance में जाने काद आपको सबसे नीचे मिलेगा, show iPhone, reaction as images, तो आपको उसको भी यहाँ पर on कर लेना है, तो जैसी वो reaction देंगे, तो आपको यहाँ पर आपके Google message पर भी वो देखने वाला है, यहाँ पर कमाल का feature है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बताने वालों categories का, तो यहाँ पर categories का option भी बहुत शादर दिया गया है, आप यहाँ पर categories कर सकते हैं, अलग-अलग section को और देख भी सकते हैं, लाइक यहाँ पर all पे करेंगे तो जितने भी message होंगे, सब दिखेंगे personal होंगे तो personal दिख जाएंगे, transaction होंगे तो transactions related जो भी होंगे हैं दिख जाएंगे, OTPs होंगी तो OTPs दिख जाएंगी और offers जो भी होंगे, आपको यहाँ पर offers मिल जाएंगे, सब आपको अलग-अलग कर सकते हैं, इसमें एक चीज़ों करते हैं दोस्तों जैसे OTP बहुत सा करना नहीं रहेगा, वह आटोमेटिक वहाँ पर डिलीट हो जाएंगी, तो उसके लिए आपको जाना होगा, सैटिक पर, सैटिक पर जाने के बाद आपको जाना है, आपको जाना है, यहाँ पर message organization पर यहाँ पर आपको एक feature मिल जाएगा, auto delete OTP after 24 hours, current and future OTP automatically delete after 24 hours, तो आप इ feature use कर सकते हैं, तो दोस्तों यही कुछ नए, मैंने आपको feature बता है, इसमें नया feature mainly यह है, कि इसमें end-to-end encrypted feature को add-on कर दिया गया है, E2E feature यहाँ पर add-on किया गया, end-to-end encrypted वाला feature, फिलाल whatsapp पर फिलाल google message app पर यह roll out हो चुका है, आने वाले time पर सबको roll out हो जाएगा, और यह अब यह whatsapp की तरह ही काम करने के लिए आगे working कर रहा है, आने वाले time पर आपको message बेज़ेंगे, तो फर्स्ट बार आप एक single tick कुछ important features बता हैं यहाँ पर, उमीद है कि आपको मेरी video पसंद आई होगी, ऐसी नई updates के लिए मैरे channel पर subscribe कर लेना, तो thank you